में आपस में टक्कर हो गई है और इस हादसे में करीब तेरह लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि कई लोग गंभीर रूप से घायल हो चुके हैं। और इस दौरान आपको बता दें कि 50 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। मंडल रेल प्रबंधक ने बताया है कि हावड़ा चेन्नई रूट पर भी Visakhapatnam-Palasa Passenger train और Visakhapatnam-Rayagada Passenger train के बीच में टक्कर हो गई है। हादसे में तीन कोच क्षतिग्रस्त हुए हैं। इस दौरान बचाव अभियान भी लगातार जारी है और सहायता और एम्बुलेंस के लिए स्थानीय प्रशासन और एनडीआरएफ को सूचित किया गया है। दुर्घटना राहत ट्रेनें भी घटनास्थल पर पहुंच चुकी हैं। तो Andhra Pradesh के ये vizianagaram की तस्वीर है, जहां पर आपको बता दें कि यहां पर दो ट्रेनों के बीच में टक्कर हुई है और इस हादसे में तेरह लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि अगर घायलों की संख्या की बात की जाए तो वो पचास से ज्यादा बताई जा रही है। वहीं अगर बात करें, मंडल रेल प्रबंधक ने भी ये बताया है कि हावड़ा चेन्नई रूट पर Visakhapatnam-Palasa Passenger train और Visakhapatnam-Rayagada Passenger train के बीच में ये टक्कर हुई है और हादसे में जो तीन कोच हैं वो क्षतिग्रस्त हुए हैं और बचाव अभियान जो है वो लगातार वहां पर जारी है। एनडीआरएफ की टीम वहां पर मौजूद है, स्थानीय प्रशासन वहां पर मौजूद है। घायलों को एम्बुलेंस के जरिए से अस्पताल पहुंचाया जा रहा है, लेकिन एक बड़ा हादसा Andhra Pradesh में हुआ है।